देखिए भारत एट नाइन कावेंद चौहान के साथ इतनी है कि एक बड़े पावर सेंटर पर हमला कर पाता, एक बड़े पावर सेंटर पर चोट कर पाना, क्वेशन कर पाना काफी मुश्किल होता है तमिलाडू गॉर्मेंट, DMK, M.K. स्टारिन, चीफ मिनिस्टर आफ तमिलाडू इनसे सवाल कर पाना काफी मुश्किल होता है क्योंकि जब कॉंट्रोवर्सियल, जब कुछ भी चीज़े होती हो तो वहाँ पर ये लटियन मीडिया शान्त रहने का काम करें और ये लटियन मीडिया दरसल कुछ पॉलिटीशन्स को डिजाइन करने का काम करती है उनकी रैलीज को डिजाइन करने का काम करती है उनको पॉप्लराइज करने का काम करती है उनको सवारने का काम करती है उनको बनाने का काम करती है यह आपके हकों की बात कम करते हैं नेताओं की बात जादा रखते हैं और बिल्कुल सेम डिट्टो यही केस है तंजावुल का जहाँ पर एक सत्रा साल की लड़की सूसाइड करने पर मजबूर हो जाती है क्योंकि स्कूल की अथॉरिटीज स्कूल का प्रशासन उससे ये कहता है कि आप कनवर्ट हो जाएए प्रिश्यानिटी को अपना लेजाएए नेकिन थंजावुल पुलिस पूरा प्रशासन यहाँ तक ही गॉर्मेंट में इस चीज़ को अवाइड करने है एक सत्रा साल की बेटी कुछ तो तो जीज़र करेंगा है और शूसाइड से पहले बकाएदा वू स्टेटमेंट दे कर जाती है कि उसको कणवर्ट करने के लिए कहा जब इसने कवाएग नहीं किया जब उसने धर्म परिवर्तन नहीं किया तो उससे साफ सफाई करवाई गई उसे वाश्रूम साफ करवाई गई उसे फ्लोर्ट साफ करवाई गई इसे सो पैथिटिक और लेटियन मीडिया जो आजकल दरसल नेताओं को डिजाइन करने का काम करती है उनकी रैलीज को fancy बनाने का काम करती है, नेताओं को promote करने का काम करती है, वो इस मुद्दे को दूर से देख रहे हैं और विश्वास कीजिए, ऐसा नहीं है कि उनके पास feed नहीं गई, ऐसा नहीं है कि उनके reporters नहीं है, ऐसा नहीं है कि उनको इसके बारे में कुछ पता नहीं ह लेकिन बाज सिर्फ इतनी है कि लटियन मीडिया उस पिरेमिड के सबसे जो चोटी उसकी जो चोटी है जो दरसलिक पावर सेंटर है उसको हिट नहीं करना चाहती है और आज लवन्या वाले मैटर पर एक बार फिर इसले बोल रहे हैं क्योंकि फॉस्स दे से जब लटियन मीडिया इसको यूँ ब्रेकिंग ए टिकर पर भी नही चला रहा था नीचे स्क्रॉल पर भी जगा नहीं दे रहा था अकवार वाले इसको छोटी अटिंग में बाई-लाइन में भी जगा नहीं दे रहे थे निउस चैनल इस पर बात भी नहीं करना चाहते थे और मेरे साथी सायोगी जो अन्य संस्थानों में काम करते हैं तो इस स्टोरी को आप हिंदी बेल्ट में कहीं दिखाएंगे किसी को समझ नहीं आएगा ये तमिलनाडू का मैटर है लेट दर लोकल मीडिया हैं लेकिन लोकल मीडिया लोकल प्रशासन क्या हम विश्वास कर सकते हैं क्या दिल्ली से जो सरकार चलती है दिल्ली से जो मीडिया नैशनल मीडिया होने का दावा करते हैं क्या तमिलनाडू इस नेशन के अंदर नहीं है लवन्या के मैटर पर सबसे पहले तो हाई कोट ने फटकार लगाई प्रशासन को की केस दर्ज करिए तब केस दर्ज हुआ हाई कोट ने जब फटकार लगाई तब जाकर केस दर्ज हुआ और आप विश्वास करेंगे इस बात का कि अब हाई कोट स्वैम इस बात को कह रहा है कि काफी नेगलीजन्स हुई है काफी नेगलीजन्स हुई है यूनो सबूतों को छेड़ चाड़ करने की कोशिश की गई उनके साथ सबूतों के साथ है और लवन्या उस पेटी को इसाफ कौन दिलाएगा और बहुत ज़्याद है बहुत ज़्यादा पैसे कि जब डियमके के लीडर्स से हम इसको लेकर सवाल करते हैं तो ऑफ कैमरा वो कहते हैं कि नहीं यह बीजेपी जो है दरसल या फिर जो फ्रिंज एलिमेंट्स है दरसल जो हिंदुत वादी एजिंडा वाले जो लोग है दरसल वो इस बुद्द् कर रहे हैं लिएक सीरियसले मतलब लवन्या का जो केस है वो कनेक्टेड है फोस्ट कन्वर्जन से वो कनेक्टेड है जबरंधर्म परवर्तन से तो इस मुद्द्दे पर बात नहीं करेंगे क्योंकि कमिनल लगता है यह यह क्या है मतलब हमारे देश में अगर कोई चीज गल इस वह गटिकरेक्टेड विट कमिनल और जो वेबसाइट से जो फॉरें मीडिया और जो पत्रकार जो फॉरें फंडिंग पर चलते हैं वह पत्रकार जो एज़ा गिफ्ट तू भी अज़के थ्री बेच्के लेते हैं और सो कॉल्ड राश्ट्रुवादी पत्रकार जो एक स्पेसिफिक पार्टी के लिए जो जंडा बुलंद करते हैं और साइलें सब शान्त हैं लवन्या केस में सबसे बड़ा डेवलोप्मेंट यह है दर्शकों इस वक्त कि थांजावूर की 17 साल की एक बेटी हिंदू बेटी जो एक स्कूल में पढ़ती थी सेंट मेरी स्कूल जो था वहाँ पर उसको वहाँ पर बोला गया प्रिशासन की ओर से कि आपको कंवर्ट होना होगा Christianity आपको अपनानी होगा आपको इसाई बनना होगा उसने मना किया उसको उत्पीडन किया गया उसे वाश्रूम सास करवाए गये उसे कपड़े धुलवाए गये एर अट लास्ट उसे सूसाइड करना ज़्यादा इजी समझा इसको लेकर बाद में आपको विश्वास करिए यह हमारे देश के अंदर हो रहा है उसके माबाप चीक चीक कर कहते रहे कि उसकी बेटी को force convert करने के लिए कहा गया था बेटी मरने से पहले यह बोल कर गई है एंदा होल लोकल मीडिया पूरा लोकल मीडिया और पूरा प्रोसीडिंग्स में शामिल ही नहीं किया है उन्हों उनको सबूत की तरह अपनी लिस्ट में शामिल नहीं किया है कि क्या हो रहा है और M.K. स्टैलिन अपने कैडर को DMK कैडर को चिठी लिखते हैं लैटर और उसमें कहते हैं कि आपको किसी भी तरीके से अगर BJP के तरब से कोई भी बोल रहा है या कोई भी इस तरीके की बाते कर रहा है और इस मैटर को बढ़ाने की कोशिश कर रहा है या Justice for Lavanya वाली बाते कर रहा है तो उसको कम्यूनल उसको काउंटर करिये आप वो एक हार्मनी को डिस्टर्ब करने का काम कर रहा है Seriously I mean seriously एक Chief Minister जो अभी तक बिलकुल शांत था एक मैटर को लेकर और आज वो यह कह रहा है कि इनको काउंटर करिये देया या कि कम्यूनल हार्मनी को चोट महुँचा रहा है और Lutian Media शांत तोटल साइलेंट, अटर साइलेंट एडिसे सो एबसर्ड यह बहुत गलत है सबसे पहले आपको उनके माँ और उनके पिता अपनी बेटी की डिथ के बाद क्या कुछ कह रहे हैं और लोकल मीडिया किस तरीके से उनको शांत कराने की कोशिश कर रहा है इस वीडियो को चलाइएखा अपलेंट पिता प्रियो कुछ किस दोथे एक पादी चाने की इंढ़ यारंड़ कोडिएखा इंगे पुन्न आला पश्टू उर्प उर्कनों यंगे पोन्नु के नड़न ड़न्न अमरि विए रेंद पन्नु के दानी आया या नड़को बुड़ाद है कि रहापि विन मेरी शाहा इले मेरी और था यू करने में ए आढ़न दुछी ए कंगे जाया है यह नहीं कर देन हुद्टकों मिधने पर्च याविस नहीं पाथ जिना में जले इस वीडियो में माता और पिता दोनों जो पेट तुन आवो देखा वीडियो दर्श को आपने इस वीडियो में माता और पिता दोनों लोग कह रहे हैं कि उनकी बेटी को फोर्सली कनवर्ट कराने की कोशिश थी उनकी बेटी ने मना किया और उसने सुसाइट करना जादा इजी समझा और मीडिया वाले जानबूच कर उसको मैनिपिलेट करने की कोशिश कर रहे हैं मैनिपिलेट कर रहे हैं क्यों है ये? वाइ? और सबसे वड़ी चीज ये है कि इस पूरे मैटर पर प्रशासन सांथ है सीम सांथ है पूरा जो स्टेट का जो बॉड़ी वहाँ पर काम कर रही है पॉलिटिकल पार्टी वो शांथ है विपक्षावाज उठा रहा है तो उसको काउंटर करने के लिए बकाईदा लेटर लिखा गया है और लुटियन मीडिया आई डोन्ट क्यों शांथ है बस या एक ही स्टेटमेंट हो सकता है एक ही बात में कह सकता हूँ जो चाहते है नहीं चाहते है और जो लोग पहली बार इस एपिसोड को देख रहे है लवन्या वाले एपिसोड को उनसे बैं कहूंगा कि एक बारा पुरी रिपोर्ट देख लीकिये कि पुरी रिपोर्ट क्या है लवन्या का पूरा मैटर जो है, वो दर असल कहा है, the story behind लवन्या, death, और हम क्यों कह रहे हैं justice for लवन्या, even today, आप इस रिपोर्ट को देखें क्या कोई बजह, धर्म परिवर्तन सिखाता है कमिल नाडू, हिंदू लड़की को क्यों किया गया मजबूर लवन्या के नाम पर चुप क्यों है तख्ती गैंग भाशा की बेडिया है, तो क्या हम चुप रहेंगे मदराज भाई कोट की फटकार के बाद हुआ मुकर्मा देश को दहला देने वाली सबसे बड़ी घटना ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि तमिलाडू में धर्म परिवर्तन की शिकार एक चात्रा नहीं खुदकुशी कर ली आरोप है कि चात्रा को जबरन इसाई धर्म अपनाने के लिए मजबूर किया जा रहा था इसका विरोध करने पर जब चात्रा को तरह तरह से प्रताडित किया जाने लगा तब चात्रा ने खुदकुशी करने का मन बना लिया छात्रा की खुदकुशी करने की कोशिश के बाद उसे इलाज के लिए डॉक्टर के पास ले जाया गया जहां इलाज के दौरान ही उसकी मौत हो गई 17 साल की ये नाबालिग लड़की तमिलाडू के तंजावुर में सेंट माइकल गल्स होम में रहती थी घट्टा के बाद लड़की का एक वीडियो भी सामने आया है जिस पे उसने आरूप लगाया था कि उसे इसाई धर्मना अपनाने के लिए लगातार प्रताडित किया जा रहा था और डाटा जा रहा था अपने बुड़ा थे तो मोई भी जाए रहा थान एक उद्भाप लोगाए लागाव नगए लंगाव इसाईट किया रहा था मुद्भाप लिए तो मीकश्वाटी सेक्टा लिए अपने फ्ल्माली थाई लोगाऑ यार किल गेटाए अब्माना रहा था दो सोन्धे उन्द उसे कमरे को साफ करने के लिए कहा जाता था, उसे टॉयलेट साफ करने के लिए कहा जाता था, जिससे तंग आकर छात्रा ने कीटना शक दवाई पीली। जिसके बाद बेटी को अस्पताल में भरती कराया गया, वही पिता की शिकायत के बाद पुलिस ने अब मामला दर्ज कर लिया है। बयान के आधार पर 62 साल की सकाय मायारी को गिरफ्तार कर लिया गया है। इस घटा के बाद से लोगों में भरी आकरोश दिखने को मिल रहा है। ट्विटर पर जहां ट्रेंग चल रही हैं तो वहीं लोग जस्टिस फॉर लवन्या नाम से बार बार ये आवाज उठा रही है। तो यहीं मैटर है, पूरा लवन्या के स्टोरी का जिसको लेकर आध मैं फिर आपके सामने आथा। और हर को यही कोशिश कर रहा है, लुटियन मीडिया ही कोशिश कर रहा है, लोकल मीडिया ही कोशिश कर रहा है, लोकल प्रिशासन ही कोशिश कर रहा है, एवरीमन सब यही कोशिश कर रहा है, सब इसी चीज में बिजी है, तो यह थोड़ा सा समझने वाली चीज है, थोड़ा स लगातार हम News World India पर देते रहेंगे क्योंकि News World India is not going to be silent हम आपको हर update देंगे और जब तक लवन्या जो की suicide case कहा जा रहा है वो दरसले एक murder story है उसमें जब तक लवन्या को justice नहीं मिल जाता the whole culprits, जितने culprits हैं इसमें, जितने लोग forced conversion वाली जो हरकत कर रहे हैं ये सब जब तक जेल की सलाखों के पीछे नहीं बैठ जाते तब तक भारत एट नाइन में इस मुद्दे को हम उठाते रहें लगातार, बार बार, फिलाल के लिए शुक्रिया देखिए भारत एट नाइन कावेंदर चौहान के साथ